Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel LearningWithPace. आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ प्ले, ठीक है, टाइप्स ऑफ प्ले। ये भी कुछ ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, बड़ा इजी सा है ये। देखो, अब आपको यहाँ पर क्या याद रखना है, आपको सारे प्ले के नाम याद रखने हैं, ठीक है। पहला है solitary play, next one is character play, फिर है पैरेलल प्ले, अब एसोसिएटिव प्ले, कोऑपरेटिव प्ले। देखो, अब हम वन बाय वन इनकी बात करेंगे, और जैसा कि मैंने कहा टॉपिक बहुत आसान है, लेकिन आपको इन सब का जो है नाम याद रखना है। सॉलिटरी प्ले की बात करते हैं। सॉलिटरी प्ले मतलब बच्चा अकेला खेलना पसंद करता है। क्यों? क्योंकि बच्चे, बच्चा जो है अभी उतना सोशली डेवलप नहीं हुआ। सो दैट मीन्स यहाँ पर किस टाइम पीरियड की बात हो रही है, किस एज की बात हो रही है, बर्थ से लेकर टू इयर्स। तो बर्थ से लेकर दो साल तक का जब बच्चा होता है उसे अकेले खेलना पसंद है। तो अकेले खेलना पसंद है तो दैट मीन्स वो किस कैटेगरी में आया, सॉलिटरी प्ले की कैटेगरी में आया। बच्चे को अकेले खेलना इसलिए पसंद है क्योंकि अभी बच्चा सोशली इतना डेवलप नहीं हुआ, ठीक है। तो बच्चा यहाँ पर किस चीज के साथ खेलता है, डॉल्स के साथ खेलेगा, छोटे-छोटे टॉयज के साथ खेलेगा, छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स के साथ खेलेगा, ठीक है। अब क्या है ना कि, अ, सॉलिटरी प्ले में बच्चा अकेला खेलता है, तो इसीलिए आप इसे एक नाम और दे सकते हैं, इंडिपेंडेंट प्ले। इसके अलावा अनऑक्यूपाइड प्ले, नाम याद रखना, ठीक है, इंडिपेंडेंट प्ले, unoccupied play. तो सॉलिटरी प्ले का ये दो नाम आपको ध्यान में रखना है। तो बच्चा जब बर्थ लेता है और दो साल तक का जब बच्चा होता है, इस टाइम पीरियड में बच्चा अकेले खेलता है, किसी के साथ ऑक्यूपाई नहीं होता, इसीलिए यहाँ पर अनऑक्यूपाइड वर्ड मैंने लिखा है। तो बच्चा अपनी डोल के साथ खेलेगा, टॉयज के साथ खेलेगा, ऑब्जेक्ट्स के साथ खेलेगा, ठीक है। अब क्या होता है ना कि बच्चा इस टाइम पीरियड में अपने टॉयज, ऑब्जेक्ट्स के साथ खेलता है, तो दैट मीन्स इसे आप सिंबॉलिक प्ले भी कह सकते हो। बट आपको ध्यान क्या रखना है कि बच्चा इस टाइम पीरियड में अकेला खेलता है, और जब बच्चा अलोन प्ले करता है उसे हम कहेंगे सॉलिटरी प्ले, ठीक है।
अब कैरेक्टर प्ले की बात करते हैं। देखो कैरेक्टर प्ले दैट मीन्स कि अब बच्चा जो है वो दो साल के बिल्कुल थोड़ा बहुत आसपास है, दो से ढाई साल आप लगा सकते हो, राइट। अब कैरेक्टर प्ले में क्या होता है कि बच्चा अब थोड़ा सा, अ, जब बाहर जाने लगता है, जैसे कि प्ले स्कूल चला जाता है ना बच्चा, तो प्ले स्कूल चला गया या you know कहीं पेरेंट्स जो हैं अब उसके दोस्त बनवाने लग जाते हैं, तो अब क्या होता है बच्चा इतना दोस्त वोस्त तो नहीं जानता, इत-, इस टाइम पर ना बच्चा इतना दोस्ती नहीं जानता, लेकिन बच्चा क्या करता है ना कि अपना गेम तो खेलता ही खेलता है, लेकिन दूसरे बच्चों को ऑब्जर्व करने लगता है। ध्यान रखना कि कैरेक्टर प्ले का मतलब है, और ये है टू एंड आप कह सकते हो two to, uh, you know two and half years तक का टाइम पीरियड। अब क्या है ना कि बच्चा इसमें ना दूसरों को ऑब्जर्व करता है, तो दैट मीन्स इस प्ले का एक और नाम जो है that is spectator and onlooker. ठीक है, स्पेक्टेटर एंड ओन लुकर का मतलब भी क्या होता है, दूसरे को देखना, दूसरे को ऑब्जर्व करना। अब बच्चा जो है वो इस उम्र में दूसरे बच्चों को ऑब्जर्व करने लगता है, दूसरे बच्चों को स्पेक्टेट करने लगता है, ऑन लुक करने लगता है, लेकिन अपना गेम अलग खेलता है, किसी के साथ अभी मिलकर नहीं खेलता। ध्यान रखना, बच्चा यहाँ पर भी अकेला खेल रहा है लेकिन उसको किसी से मतलब नहीं है दीन दुनिया से, लेकिन यहाँ पर बच्चा जो है वो दूसरों को ऑब्जर्व करने लगता है, लेकिन फिर भी बच्चा अकेला खेलता है। तो ये लाइन अपनी लिख लेना, आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। अब बात आती है पैरेलल प्ले की। अब बच्चा यहाँ पर टू टू थ्री इयर्स तक का जब होता है तो पैरेलल प्ले करता है, मतलब एक रूम में जब बच्चे खेलेंगे तो सब अपना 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 गेम खेल रहे हैं, किसी को किसी से कोई मतलब नहीं, कोई इंटरेक्शन नहीं। तो आप इसमें क्या लिखना कि पैरेलल प्ले में there is no interaction and सब लोग अपना अपना गेम खेलते हैं। जैसे कि एक रूम प्रोवाइड कर दिया बच्चों को, वहां पर गेम्स रख दिए, सब अपना अपना गेम खेलेंगे, किसी को किसी से कोई भी मतलब नहीं है, लेकिन सब लोग एक रूम में ही खेलेंगे। तो इसे हम क्या कहेंगे, पैरेलल प्ले कहेंगे। अब बच्चा हुआ तीन से चार साल तक का, तो तीन से चार साल तक का बच्चा एसोसिएटिव प्ले करता है। दैट मीन्स कि अब बच्चा थोड़ा बहुत इंटरेक्शन करने लग जाता है और कोऑपरेशन की थोड़ी बहुत भावना आ जाती है, तो बच्चा इस टाइम पर अपने टॉयज को शेयर कर देता है। ठीक है, इस टाइम पीरियड में क्या होता है, दे शेयर देयर टॉयज, अपने खिलौने जो है वो शेयर करना शुरू कर देता है। जैसे कि सपोज करो अब बच्चे एक you know एक रूम में पजल खेल रहे हैं सभी बच्चे, एक बच्चे के पजल गुम हो जाते हैं तो दूसरा बच्चा उसको अपनी हेल्प कर देगा। मतलब कैसे करेगा कि वो अपने पजल उसको दे देगा, थोड़ा बहुत अपना खिलौना जो है वो शेयर कर देगा। तो वो कौन सा है period, associative you know period ये है और प्ले का नाम है एसोसिएटिव प्ले।
अब आई बात कोऑपरेटिव प्ले की। अब कोऑपरेटिव में नाम भी समझ रहे होगे आप, यहाँ पर बच्चा प्रॉपर इंटरेक्शन सीख जाता है एंड बच्चा यहाँ पर एक टीम में खेलता है, वन टीम में। ध्यान रखना, अभी तक मैंने कहीं पर नहीं बताया कि टीम में खेल रहा है, ना इसमें टीम में खेलता है। एसोसिएटिव प्ले में जैसा कि मैंने बताया कि टॉयज शेयर करने लग जाते हैं लेकिन साथ में नहीं खेलते। हाँ, ये बात है कि टॉय शेयर कर देंगे एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ थोड़ा बहुत इंटरेक्शन कर लेंगे, लेकिन सब लोग अपना अपना गेम खेल रहे हैं, ठीक है। बट कोऑपरेटिव प्ले में क्या होता है, सभी वन टीम में जब खेल रहे होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हाउस मतलब घर घर, तो जब बच्चे घर घर खेलते हैं तो कोई किसी का रूप ले लेता है, कोई किसी का रोल अदा करने लगता है, कोई मम्मी, कोई पापा, कोई बच्चा, कोई कुछ ऐसा बन जाते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है कि प्रॉपर एक टीम में खेलते हैं और इस टीम में अगर एक बच्चा छोड़कर चला गया गेम तो सारा गेम खत्म हो जाता है। ध्यान रखना ये चीज। तो मैं दोबारा से फटाफट से आपको बता दूं, देखो सॉलिटरी प्ले अकेला खेलता है बच्चा, that's why it is independent play, unoccupied play. अब बच्चा अपने टॉयज के साथ, अपने डॉल्स के साथ, इन सब के साथ खेलता रहता है। अब कैरेक्टर प्ले में क्या होता है कि बच्चा दूसरे को अब ऑब्जर्व करना सीख जाता है, तो दैट मीन्स कि स्पेक्टेटर एंड ऑनलुकर बिहेवियर उसका हो जाता है, तो वो कैरेक्टर प्ले में आता है कि बच्चा दूसरे को ऑब्जर्व कर रहा है लेकिन अपना गेम फिर भी खेल रहा है वो अकेला। पैरेलल प्ले में क्या होता है कि बच्चे एक रूम में खेल रहे हैं एक दूसरे के साथ, पर किसी भी तरीके का कोई इंटरेक्शन नहीं है। यहाँ पर बच्चा अपना गेम खेल रहा है, यहाँ पर अपना गेम खेल रहा है, दूसरा अपना गेम खेल रहा है, तीसरा अपना गेम खेल रहा है, ठीक है। तो कोई इंटरेक्शन नहीं है लेकिन खेलते एक ही रूम में है। अब एसोसिएटिव प्ले में क्या होता है कि बच्चे जहां खेल रहे होते हैं वहां पर उनका थोड़ा-थोड़ा इंटरेक्शन होने लगता है, ठीक है, और इसके साथ-साथ वो अपने टॉयज को भी शेयर करने लगते हैं, लेकिन इतना इंटरेक्शन नहीं होता कि वो एक टीम में खेलें, राइट, एक टीम में नहीं खेलते। तो अगर एसोसिएटिव प्ले में कोई गेम छोड़ के भी चला जाए तो किसी को किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, सब अपना अपना गेम खेलते रहते हैं क्योंकि यहाँ पर एक टीम में नहीं खेल रहे। लेकिन कोऑपरेटिव प्ले में क्या होता है कि बच्चे अब प्रॉपर इंटरेक्शन सीख जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर फोर प्लस के बच्चे आ गए, ठीक है, चार साल से जो अबव एज हो गई। तो अब कोऑपरेटिव प्ले में क्या करते हैं बच्चे कि वो एक टीम में खेलने लगते हैं, और अगर एक बच्चा you know team छोड़कर चला गया तो शायद वो गेम ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि बच्चे घर घर खेलते हैं तो वो एक ही टीम में रहते हैं, राइट। तो अब उनमें कोऑपरेशन की भावना जो है प्रॉपर आ जाती है और यहाँ पर प्रॉपर इंटरेक्शन बच्चा करने लगता है। बस इतना आपको ध्यान रखना है इन प्ले में। अगर आप मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल जुड़ सकते हैं, आपको टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning, thank you so much for watching this video, और मिलते हैं कल वीडियो में। Thank you so much.